हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आए हैं जिसके अंदर हमें बात करने वाले हैं जो कि आपका KGMU जो कि यूपी में है, KGMU UP में है, उसकी स्टाफ नर्स की वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। और ये आपकी लखनऊ की वैकेंसी है। KGMU जो इंस्टीट्यूट है, KGMU जो इंस्टीट्यूट है लखनऊ में सिचुएटेड है, लखनऊ यूपी में सिचुएटेड है, उसकी स्टाफ नर्स की वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। स्टाफ नर्स यानी नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी में बात करने वाले हैं। किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय में इलाज की सुविधा में अब और सुधार की उम्मीद जगी है। संस्थान में जल्द ही स्टाफ नर्स यानी नर्सिंग ऑफिसर के एक हज़ार दो सौ छिहत्तर पदों पर स्थायी भर्ती होने जा रही है। विश्वविद्यालय प्रशासन ने बुधवार को इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अगले दस दिन में ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएंगे। तो ये KGMU की वेबसाइट पर दो दिनों में इसका लिंक अपलोड कर दिया जाएगा। इस जिस भर जिस पर अभ्यर्थी भर्ती से जुड़ी सभी जानकारी देख देखकर आवेदन कर सकेंगे। नर्सिंग भर्ती ऑनलाइन प्रवेश परीक्षा के आधार पर की जाएगी। KGMU प्रशासन ने इस बार आयोग के बजाय एजेंसी के माध्यम से खुद भर्ती करने का फैसला किया है। हालांकि यह वही एजेंसी है जिसने लोहिया संस्थान की भर्ती परीक्षा आयोजित कराई थी। परीक्षा के दौरान काफ़ी गड़बड़ी देखने को मिली थी। इसमें कुछ सेंटर पर दोबारा परीक्षा करानी पड़ी थी। इसे लेकर KGMU प्रशासन का कहना है कि टेंडर में सिर्फ उसी एजेंसी ने आवेदन किया है, इस वजह से उसे जिम्मेदारी दी गई है। तो दोस्तों ये आपका जैसा कि इसमें बताया गया है, जो आपका आरएमएल का जिसने एग्ज़ाम करवाया था, एग्ज़ाम में बहुत सारी प्रॉब्लम हुई थी, वही एजेंसी फिर से सेम एजेंसी फिर से आपका एग्ज़ाम करवाने वाली है। लेकिन अब की बार शायद ये सुधार करके आएगी, बहुत सारी जो भी गड़बड़ हुई थी अब की बार नहीं होने वाली है। तो ये आपकी खुशखबरी की बात है जो कि इसमें एक हज़ार दो सौ छिहत्तर पदों पर वैकेंसी जल्दी ही आने वाली है। और ये नर्सिंग ऑफिसर यानी स्टाफ नर्स की वैकेंसी है और परमानेंट वैकेंसी है दोस्तों। ये जो भी वैकेंसी है परमानेंट वैकेंसी आने वाली है और जल्द ही लिंक आ जाएगा। अभी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, वेबसाइट पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन आते ही आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा दोस्तों। तो बने रहिए हमारे साथ में, देखते रहिए। Thank you, bye.